आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है एन्ट्रोपी से क्या अभिप्राय है? तापमान में वृद्धि के साथ किसी पदार्थ के एन्ट्रोपी किस प्रकार परिवर्तित होती है? तो चलिए इस प्रश्न को अब हम हल करते हैं दोस्तों। तो एन्ट्रोपी क्या होती है दोस्तों? किसी भी जो निकाय है, ठीक है, किसी भी निकाय में अव्यवस्था की माप को एन्ट्रोपी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ किसी, तो एन्ट्रोपी क्या है दोस्तों? किसी भी निकाय में जो भी हमारी अव्यवस्था होगी, ठीक है, अव्यवस्था की माप को एन्ट्रोपी कहा गया है। किसी भी निकाय की अव्यवस्था की माप को एन्ट्रोपी कहा गया है। और दोस्तों अव्यवस्था का मान अगर बढ़ेगा तो एन्ट्रोपी का मान क्या होगा? बढ़ेगा। और अव्यवस्था का मान अगर घटेगा तो एन्ट्रोपी का मान भी क्या होगा? घटेगा, ठीक है। अव्यवस्था का मतलब है प्रारंभ में, जैसे इसको उदाहरण से समझ लेते हैं अव्यवस्था का क्या मतलब है। जैसे कि हमारे पास क्या हुआ, हमने एक क्रिस्टलीय पदार्थ ले लिया, जैसे नमक का टुकड़ा, ये क्या क्या है दोस्तों, डेली वाला नमक लिया, ठीक है, वो क्या है, क्रिस्टलीय रूप में है, प्रत्येक कण एक निश्चित आकार ज्यामिति में व्यवस्थित है, सो एक दूसरे से मजबूती से जुड़ा हुआ है प्रत्येक कण। तो इस समय क्या है, जब ये डेली के रूप में है तो यहाँ पे अव्यवस्था का मान क्या होगा, कम होगा। परंतु जब मैं इस डेली को तोड़ के पीस लूँगा, नमक को चूरे के रूप में बना लूँगा, पाउडर के रूप में, अब क्या हुआ, इसकी ज्यामिति नष्ट हो गई, ठीक है, प्रत्येक कण एक दूसरे से अलग अलग हो गया, ठीक है। तो अब क्या हुआ दोस्तों, अब यहाँ पे अव्यवस्था का मान बढ़ गया पहले की तुलना में, तो अव्यवस्था बढ़ गई जब मैंने डेली वाला जो नमक था उसको चूरे के रूप में, पाउडर के रूप में बदल लिया, तो इस वजह से अब अव्यवस्था बढ़ गई तो एन्ट्रोपी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो ये होता है दोस्तों अव्यवस्था का मतलब। तो जब भी अव्यवस्था बढ़ेगी एन्ट्रोपी का मान बढ़ेगा, अव्यवस्था घटेगी तो एन्ट्रोपी का मान घट जाएगा। अब तापमान में अगर हम वृद्धि करते हैं तो क्या होता है, एन्ट्रोपी दोस्तों सदैव बढ़ती है, ठीक है। तापमान में वृद्धि करने से, तापमान में वृद्धि करने से, इसको मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, तापमान में वृद्धि अगर करेंगे दोस्तों तो एन्ट्रोपी का मान क्या होगा, सदैव बढ़ेगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, इसको एक उदाहरण से समझ लेते हैं। जैसे कि कोई भी हमने क्या करा था, क्रिस्टलीय पदार्थ लिया, ठीक है, ठीक है, जैसे कोई क्रिस्टलीय पदार्थ हमने ले रखा है, इसका एक पर एक जो है एक कण हमने ले लिया है। अब क्या हुआ दोस्तों, अगर हम ताप बढ़ाएंगे तो यहाँ पे इसके जो भी परमाणु हैं एक दूसरे से बंधों द्वारा जुड़े होंगे मजबूती से, ठीक है। इसको यहाँ चित्र में आप समझ सकते हैं, क्यों एन्ट्रोपी बढ़ेगी, ठीक है। तो इसके परमाणु क्या होंगे दोस्तों, एक दूसरे, चूँकि ये क्रिस्टलीय रूप में है तो प्रत्येक परमाणु जो है एक दूसरे से, प्रत्येक कण एक दूसरे से बहुत मजबूती से जुड़ा होगा। अब क्या कर रहे हैं दोस्तों, हमने यहाँ पे तापमान बढ़ाया। तापमान कैसे बढ़ाएंगे, इसमें हीट को हम क्या करेंगे, मतलब ऊष्मीय ऊर्जा इसको देंगे तभी तो इसका तापमान बढ़ सकता है, ठीक है। हमने क्या करा, इसको ऊष्मीय ऊर्जा दी, ऊष्मीय ऊर्जा दी तो ये क्या करेगा, उसे अवशोषित करेगा, अवशोषित करेगा तो इसका मतलब इसका तापमान क्या होगा, बढ़ेगा। अब दोस्तों तापमान बढ़ गया क्योंकि इसे क्या, इसने क्या करा, ऊष्मीय ऊर्जा को अवशोषित कराया। अब ऊर्जा जब अवशोषित हुई तो यहाँ पे ऊर्जा बढ़ गई, ये जो कण है इनके पास ऊर्जा बढ़ गई। और जब भी किसी भी निकाय में ऊर्जा बढ़ती है तो निकाय क्या होता है, आइस अस्थायी हो जाता है, अस्थायी अवस्था में पहुंच जाता है। किसी भी निकाय में अगर ऊर्जा का मान अधिक है तो वो सदैव अस्थायी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऊर्जा बढ़ गई तो ये जो है, जो क्रिस्टल है वो अस्थायी हो गया। क्यों? क्योंकि अब दोस्तों इसके कणों के पास बहुत ऊर्जा आ गई है, तो ये क्या करेंगे, आपस में जो इनके बीच में इनके मध्य बंध बने हुए हैं ये दोस्तों टूटने लगेंगे और ये जो कण हैं यहाँ पे धीरे धीरे ऐसे जो है वाइब्रेशन करने लगेंगे, ठीक है। वाइब्रेशन करने का मतलब है कंपन करने लगेंगे अपनी जगह पर, ये इस तरीके से कंपन करने लगेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे ये जो क्रिस्टलीय पदार्थ है इसके प्रत्येक कण जो है कंपन करना शुरू कर देगा, क्योंकि इसकी पास क्या है दोस्तों, ऊर्जा आ गई है। ऊर्जा आने का आ, आ गई है, इससे क्या होगा, ये इन दोनों जो कण हैं आपस में जिस बंध से बंधे हुए हैं वो बंध वियोजित होने लगेंगे और ये कंपन करने लगेंगे। तो जब कंपन करेंगे, बंध टूटेंगे और कुछ कण ऐसे होंगे इसमें, कुछ परमाणु दोस्तों जो मुक्त हो जाएंगे पूरी तरीके से, ठीक है, और वो मतलब यहाँ वहाँ आसानी से गति करते रहें, गति कर सकते हैं, ठीक है, कंपन के अलावा भी। तो इस वजह से यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, क्रिस्टल में अव्यवस्था उत्पन्न हो गई ताप बढ़ाने पे। ताप कैसे बढ़ाया दोस्तों, हमने इसको ऊष्मा दी बहुत अधिक मात्रा में, तो इससे क्या होगा, ताप बढ़ेगा थोड़ा बहुत। तो इस वजह से क्या होगा कि यहाँ पे अव्यवस्था का मान बढ़ गया। अव्यवस्था बढ़ने से क्या होगी दोस्तों, एन्ट्रोपी का मान बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब भी तापमान में वृद्धि होगी तो एन्ट्रोपी का मान सदैव बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तापमान हम कैसे बढ़ा सकते हैं, जब हम ऊष्मीय ऊर्जा को बहुत अधिक मात्रा में किसी भी क्रिस्टल या किसी भी निकाय को दें, ठीक है। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।